हेलो व्यूवर्स स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पंजाबी चटकारा में आप है अनुमलिक के साथ तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को नाचोज का टेस्ट बहुत पसंद आता है हम अकसर बाहर से ख्रीद कर नाचो मक्की का आटा ले लिया है इसको बाउल में डालेंगे और यहां पर ले लिया है आधा कप पैदा और साथ ही डालेंगे एक टी स्पून नमक अच्छा कलर देने के लिए एक टी स्पून हल्दी थोड़ा सा चटपटा स्वाद देने के लिए चुटकी भर काली मिर्ज का पाउडर अब सभी सामिगरी को हम हाथों से मिक्स कर लेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसको सैमी डो त्यार कर लेंगे नास ज़्यादा सक्त और नाहीं ज़्यादा सॉफ्ट तीन से चार मिनट तक हम डो को मसल लेंगे अच्छे से ताकि ये सॉफ्ट हो जाए अब डो को हम पांच मिनट के लिए ढख के रख देते हैं चलिए अब आगे की रेसिपी त्यार करते हैं एस पर मैंने एक पैन रखा है उसमें मैंने आधा कप दूद डाला है अब दूद में हम प्रोसेश चीज डालेंगे जो 150 ग्राम है इसको कद्दू गस कर लिया है दूद में मिक्स कर लेंगे दोस्तों अगर आपके पास प्रोसेश चीज के सुधा ना हो तो चीज होती है न जो बच्चों वाली वो भी आप जूज कर सकते हो तो चम्मच मखन डाल देंगे मखन डालने के बाद आप इसको लगातार हम चलाते रहेंगे नमक हम नहीं डालेंगे क्योंकि हमने बटर और चीज जो डाली है उसमें पहले से ही नमक है अच्छा कलर देने के लिए चुटकी भर हल्दी डालेंगे मिक्स कर लेंगे अच्छे से गाड़ा होने तक इसको पका लेंगे हम चीजी क्रीमी सॉस हमारी तयार है सॉस को अगर आपने पतला बनाना है तो थोड़ा सा दूद आप और डाल सकते हो अब हम चमच की साहता से देखेंगे कि हमें कितनी गाड़ी सॉस चाहिए देखेंगे चमच के साथ इसकी अच्छी कॉटिंग हो रही है सॉस हमारी तयार हो चुकी है प्रेस बंद कर दें अब सॉस को हम एक बाउल में निकाल लेंगे दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँचे और लाइक एंड चेर जरूर करें और कमेंग करके मुझे जरूर बताएं कि आज की ये रेसे भी आपको कैसे लगी अब हम आटे को भी चेक कर लेते हैं और एक बार और मसल लेते हैं ताकि ये और नरम हो जाए आटे से एक पेड़ा बना लेंगे एदे से कोट करेंगे और इसको पतला बेल लेंगे रोटी की चारो किनारे हम काट लेंगे और इसको चकोर का शेप देंगे वोग की सायता से हम इसको चेद कर लेंगे ताकि ये नाचोस हमारे फूले नहीं जादा से जादा क्रिस्पी बनेंगे बीच में से काट लेंगे और एक के उपर एक राखके तिकोर्णी शेप दे देंगे जादा क्रिस्टर्णी शेप आर उपर चेपों झाल झाल जादा क्रिस्टर्णी शेप लेंगे गाइस सबी नाचोस को हम इसी तरीके से त्यार कर लेते हैं पहले पहले जादा गरम कर लेंगे फिर मीडियम याच पर हम नाचोस को फ्राइब कर लेंगे प्राई कर लेंगे प्राई कर लेंगे प्राई क्रिस्टी और मुझेदार अभी आपको इसकी आवाज सुनवाती हूं तो देखा आपने कितने क्रिस्पी हैं यह अब हम दूसरा बैच भी तयार कर लेते हैं नाचोस को पिस्टी और मज़ेदार बनाने के लिए इसका मसाला तयार करते हैं तो यहाँ पर एक कटोरी में मैंने एक बड़ा चमच जीरा पाउडर एक चमच धनिया पाउडर एक चमच लालमिश पाउडर नमक आधा टीश्पून काला नमक आधा टीश्पून हमचूर पाउडर आधा टीश्पून ओरिगेनो आधा टीश्पून और लसुन का पाउडर आधा टीश्पून लसुन का पाउडर अगर ना हो तो इसको स्किप कर सकते हैं आप सबको अच्छे से मिक्स कर लें लीजे दोस्तों नाचोस हमारे तैयार हैं। बहुत ही क्रिस्पी हैं। देखिए आपको एक नाचोज में उठाके तोड़के दिखाते हूं। देखा आपने कितनी अच्छी आवाज आ रही है। अब नाचोज को हम बड़े बाउल में डालेंगे। अब जो हमने मसाला बनाया है उसके दो चम्मच आप इस पर डालके इसको अच्छे से मिक्स कर लें। देखा आपने कितनी असान थी यह रेसिपी चलिए अब मिलते हैं एक और नई टेस्टी और असान रेसिपी के साथ। बाई बाई झाल, झाल, झाल